करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपको धन धान के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। आर्थिक लाभ होने की संभावना बन रही है। शुभ और मांगलिक कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। कई महत्वपूर्ण कार्य होगा, भाई बहन का सुख मिलेगा और नई इंडस्ट्री इत्यादि लगाने का भी योग बन रहा है। खिलाड़ियों के लिए कालखंड बहुत अच्छा है और कोई महत्वपूर्ण कार्य अगर जो एफर्ट कर रहे हैं उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी। और सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, पीपल के पेड़ पर दिया जरूर जलावें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। अब कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि आज का महामंत्र क्या है और महामंत्र का जप कैसे करेंगे और जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा। पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, ये सारी बातें हम आपको विस्तार से बताएंगे। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम क्लिंग बृहस्पतये नमः। यह जो महामंत्र है देवगुरु बृहस्पति का है। जब जब आप कोई भी नया कार्य करने की योजना बना रहे हैं, घर में शुभ मांगलिक कार्य करने के लिए सोच रहे हैं, तो आप क्या करें कि इस महामंत्र का जप करें। इस महामंत्र का जप पीले रंग का वस्त्र धारण करें और हल्दी की माला से इस मंत्र का कम से कम एक से तीन माला जप करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति ग्रह की स्थिति अच्छी नहीं है, ऐसे परिस्थिति में अगर इस मंत्र का जप करते हैं तो आपकी बृहस्पति अनुकूलता लिए हो सकता है और अनुकूल फल दे देगा। तो इस मंत्र का जप करना आपके लिए बेहतर होगा। अब आइए हम बात करते हैं पंचांग के बारे में कि आज के पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है। आइए आपको सब बताते हैं। आज है 18 जुलाई 2024, दिन है गुरुवार, तिथि है द्वादशी, ज्येष्ठा नक्षत्र है और सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के चौंतीस मिनट पर। सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के उन्नीस मिनट पर। बौ करण है और आज चंद्रमा रहेगा वृश्चिक राशि में। शुभ मुहूर्त है ग्यारह बज के उनसठ मिनट से लेकर के दोपहर बारह बज के चौवन मिनट तक रहेगा। राहु काल है दो बज के दस मिनट से लेकर के अपराह्न तीन बज के तिरपन मिनट तक रहेगा। दक्षिण दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है वृश्चिक राशि में। जिन जातक का चंद्रमा वृश्चिक राशि का है उनके लिए आज का दिन बेहतरीन है।
आज आपको चतुर्दिक लाभ मिलेगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइन से लाभ मिलेगा। नए तरह के कार्य कर सकते हैं। इमोशंस पर नियंत्रण रखें। किसी महिला मित्र के सहयोग से आगे बढ़ेंगे। राहु काल में कोई भी कार्य न करें। शुभ मुहूर्त में क्या क्या कार्य आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। दिशाशूल में यात्रा करने से बचें। अगर छोटी दूरी की यात्रा है तो दही गुड़ खा करके केसर का तिलक लगा के माता पिता का चरण स्पर्श करके यात्रा करना आपके लिए शुभ रहेगा।